बड़ी खबर हम आपको यूपी से बता रहे हैं, यहाँ यूपी में योगी सरकार ने सराब के ठेकों का नाम बदला है यूपी में सराब और बियर की दुकानों पर अब नहीं दिखेगा सरकाई ठेका, योगी सरकार का नया आदेश आया है आपकारी भी भाग के निर्देशों के अनुसार अब यूपी में सराब और बियर की दुकानों के साइन बोर्ट पर सिर्फ देशी सराब की दुकान, अंग्रेजी सराब की दुकान या बियर सौप ही लिखा जाएगा सरकारी ठेका नहीं लिखा जाएगा ये बड़ी खबर हम आपको यूपी से बता रहे है उत्र परदेश में देशी विदेशी शराब और बियर की दुकानों के रिए योगी सरकार का नया आदेश आया है इसके तहट अब यूपी में किसी भी सराब या बियर की दुकानों के साइन बोर्ट पर सरकारी और ठेका शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा आप्कारी वाक्सी निर्देश जादी होने के बाद, प्रदेश भरταर की दुकानों में सरकारी और धेका सब्दों को प्रिंट किया रहा है, अब यूपी में शराब और बियर्ट की दुकानों के शाइन बोर्ट पर शिर्फ देशी सराब की दुकान अंगलेजी सराब की दुकान या बियर शौप ही लिखा जाएगा तो उधर सोशल मीडिया पर सरकार के इस आदेश पर तरहतरे की प्रितिक्रियाएं आ रही है बताते कि इससे पहले योगी अधितनाथ की कैबर ने पिछले दिनो की सच्यू के मुताबिक प्रदेश की नई आपकरी नीदी के तहट नीजी प्रियोग के लिए व्यक्तियों को निर्धारित फुटकर सीमा से आदिक मदिरा क्रे परिवाहन या नीजी कबजे में रखने के लिए लाइसेंस लेना होगा इसके लिए निर्धारित शर्तों के अधिन प्रतेक वर्ष 12,000 रुपए लाइसेंस फीस और प्रतिबूदी धन्राश से 51,000 रुपए जमा करनी पड़े की नई नीदी के तहट प्रतिवक्ति या एक घर में सिर्फ 6 लेटर मदिरा के क्रे परिवाहन या नीजी कबजे में रखने की सीमा निर्धारित है इससे अधिक शराब रखने पर आपकारी भाग से लाइसेंस लेना होगा तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि यूपी में आप शराब और बियर की दुकानों पर नहीं दिखेगा सरकारी ठेका या योगी सरकार का नया आदेश आया है आपकारी भाग की निर्धास्व इसके तहर आप यूपी में किसी भी शराब या वियर की दुकानों के साइन बोर पर सरकारी और धेका शर्द का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा या बड़ी कबर हम आपको यूपी से बता रहे हैं